नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव और आज हम देख रहे हैं Honda Elevate। Honda Elevate का टॉप ऑफ the line आप वेरिएंट देख रहे हो ZX CVT के साथ। इससे ऊपर हमें एक वेरिएंट और मिल जाता है डुअल टोन में। ये आप मोनोटोन में देख रहे हो, ZX ही टॉप है, ऊपर जाओगे तो एक डुअल टोन हो जाएगा ZX के अंदर। CVT variant है ZX के अंदर, मोनोटोन व्हाइट कलर के अंदर। मिड साइज SUV segment की गाड़ी है, जहां हमें Creta, Seltos, Grand Vitara, Hyryder मिल जाती है, वहीं हमें Honda Elevate मिल जाती है। अभी तक सबसे ज्यादा ग्राउंड क्लियरेंस हमें मिलता था ग्रैंड विटारा और हाई राइडर के अंदर 210 mm का। वहीं Honda Elevate ने ग्रैंड विटारा और हाई राइडर को पीछे छोड़ दिया, इसमें हमें मिल जाता है 220 mm का ग्राउंड क्लियरेंस। 16,43,000 एक्स शोरूम प्राइस आ जाते हैं इसके हरियाणा फरीदाबाद के अंदर। स्टेट वाइज प्राइस वेरी करते हैं, कौन सी स्टेट से आप बिलोंग करते हो। अच्छा बोनट भी आ जाता है, अच्छा हुड मिल जाता है इसमें उठा हुआ देखने के लिए। बाकी गाड़ी की बात करें, फीचर्स की बात करें, ZX CVT 2024 BS6 Phase 2 के साथ फीचर्स क्या क्या मिल रहे हैं, तो हम फ्रंट पे आ जाते हैं गाड़ी के। यहाँ आपको सनरूफ मिल जाएगा, इस जगह पे रूफ रेस दिए हुए हैं, शार्क फिन एंटीना मिल जाएगा, कुछ इस तरह से विंडशील्ड देगी। यहाँ पे आपका लेन डिपार्चर, लेन असिस्ट वगैरह के लिए सेंसर्स पॉइंट के हुए हैं, मैनुअल वाइपर है विद टू वॉशर, कुछ इस तरह से बोनट भी आ जाएगा। फ्रंट से आप गाड़ी के देखोगे तो रेडिएटर ग्रिल काफी बड़ी मिल जाती है और एक लग्जरी गाड़ी वाला फील देती है। किस गाड़ी का मैं पहले भी कई बार जिक्र कर चुका हूँ उस गाड़ी का, आप लोग कमेंट में बताना किस गाड़ी से मिलता जुलता इसका हमें फ्रंट मिलता है। बीच में होंडा का लोगो दिया हुआ। यहाँ पे आपको reflector base LED headlamp unit मिलेगी, लो बीम हाई बीम के लिए dual reflector base headlamp unit दी हुई है। ये DRL है, यही आपका इंडिकेटर के अंदर वर्क करेंगे। यहाँ पे आपको LED basis में फॉग लैम्प्स मिलेंगे, नीचे अपर वेरिएंट में दिए हुए हैं। नीचे सी थ्रो पास जगह दी हुई है और सी थ्रो पास इसमें इस जगह पे बना हुआ है फॉग लैम्प हाउसिंग के नीचे। सिल्वर स्किड प्लेट मिल जाएगी इस जगह पे। लोअर ग्रिल मैट ब्लैक में दी हुई है, radiator upper grille glossy black और बीच में होंडा का लोगो। वहीं साइड प्रोफाइल पे आएंगे। पहले इसकी मैं एक मिनट लाइट्स बंद कर देता हूँ, सारी लाइट्स ऑन हो गई, मैंने सिर्फ करा था इसके DRLs on करने थे मेरे को, तो DRLs on हो चुके। अब आ चुके हैं साइड प्रोफाइल पे, तो क्लैडिंग सराउंडिंग मिलेगी देखने के लिए। डुअल टोन अलॉयज है, बीच में होंडा का लोगो, फ्रंट डिस्क ब्रेक्स दिए हुए हैं। टायर साइज की बात करें 215 55 17 का टायर साइज मिल जाता है इसमें हमें। फ्रंट डिस्क है, रियर ड्रम ब्रेक्स दिए हुए हैं, 220 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता। डोर्स पे नीचे भी क्लैडिंग का पार्ट मिलेगा, रनिंग बोर्ड भी कवर्ड मिलेगा आपको। इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल इलेक्ट्रिकल ORVM मिलेंगे विद इंडिकेटर आपको। गार्निश डोर हैंडल्स है, रिक्वेस्ट सेंसर है, ड्राइवर को ड्राइवर साइड चाबी की भी जगह मिल जाती है। बीडिंग मिलेगी क्वार्टर पैनल ग्लास तक आपका। सिल्वर रूफ रेस है, शार्क फिन एंटीना, यहाँ भी क्लैडिंग का पार्ट मिलेगा। अब वहीं रियर लुक आ जाते हैं तो इस तरह से कुछ LED base tail lamp से कनेक्टेड नहीं है, बीच में रिफ्लेक्टर्स दिए हुए हैं। यहाँ पे इंडिकेटर आपका रिवर्स लाइट, IVTEC की मैचिंग दी हुई है, elevate मेंशन किया हुआ है, दो रिफ्लेक्टर रियर बम्पर में भी आपको सिल्वर और ब्लैक दोनों ट्रीटमेंट मिलेंगे। 4 पार्किंग सेंसर्स पॉइंट किए हुए हैं। यहाँ रिवर्स कैमरा है आपका, होंडा का logo, rear wiper, defogger, MRT stop lamp, और इस जगह पे वॉशर भी दिया हुआ है वाइपर के साथ। ये शार्क फिन एंटीना होगा। कुछ इस तरह से सनरूफ मिल जाता हमें इसमें। थोड़ा आप यहीं बोलोगे कि इसमें हमें सनरूफ मिल रहा है। मिड साइज SUV segment में सब गाड़ियों में आज की डेट में मिड पैनारोमिक सनरूफ है। इसमें आपको सिर्फ सिंगल पैनल इस तरह का सनरूफ मिलेगा। और जो को ड्राइवर साइड आओगे तो यहाँ ORVM में आपको कैमरा मिलेगा। ये ब्लाइंड स्पॉट को डिटेक्ट करने के लिए है, वो मैं गाड़ी में बैठ कर आगे आपको दिखाता हूँ। बाकी यहाँ से पूरा गाड़ी का फ्रंट आप देख सकते हो। ये तो हो चुका है सारा आपका एक्सटीरियर। अब इंटीरियर में चलते हैं तो कुछ इस तरह की की मिल जाती है। ये आपका लॉक अनलॉक, फोकस कर लेता हूँ। यहाँ पे आपका लॉक अनलॉक, यार फोकस क्यों नहीं हो रहा, ये हो गया भाई फोकस, लॉक अनलॉक। इसे होल्ड करके रखेंगे तो दिखाता हूँ क्या फीचर है। ये होंडा का लोगो दोनों तरफ। ये फीचर मैं आगे आपको दिखाऊंगा क्योंकि ऐसे समझाने से अच्छा मजा आएगा जब दिखाऊंगा आपको क्या वर्क करता है ये। तो ड्राइवर साइड से हम एंट्री ले लेते हैं। यहाँ चाबी हाथ में होगी तो आपका ORVM welcome feature मिलेंगे। जैसे गाड़ी लॉक होगी तो ORVM fold हो जाएंगे और हम जैसे इसमें हाथ डालेंगे, सिर्फ सेंसर दबाने की जरूरत नहीं है, ORVM आपका अनफोल्ड हो जाएंगे और डोर अनलॉक हो जाएगी। तो डुअल टोन में ब्लैक और टैन कलर के अंदर इसका इंटीरियर दिया हुआ है, ब्राउन कलर के अंदर। यहाँ पे डोर ओपनर, लॉक अनलॉक के लिए ट्विटर इस जगह पे दिए हुए हैं। Speaker, water bottle space, total 6 speakers हैं इसके अंदर। ये ORVM control unit है। इस जगह पे ये ड्राइवर ऑटो अप डाउन मिलेगा। यहाँ पे आपको चाइल्ड लॉक के लिए ये इल्यूमिनेटेड है या नहीं, नहीं है, है इल्यूमिनेटेड है। चारों पावर विंडो है। ड्राइवर टी मामला सॉफ्ट टच में मिलेगा। स्पीकर, वाटर बॉटल स्पेस। यहाँ पे आपका हाइट एडजस्ट का ऑप्शन मिल जाएगा लेदरेट सीट्स के साथ, कॉर्निंग एयरबैग्स के साथ, और काफ़ी अच्छी क्वालिटी के आपको इसमें वो मिल रहे हैं, हेड रेस्ट मिल रहे हैं। यहाँ पे ब्रेक एक्सीलेटर डेड पैडल है, बॉनट और ये फ्यूल कैप खोलने के लिए, traction on off, headlight height adjust करने के लिए यहाँ पे आपको सॉफ्ट टच मिलेगा। AC vent, surrounding silver treatment है। यहाँ इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन। और चलते हैं गाड़ी के अंदर। ये जो बटन है ये अंदर से दिखाऊंगा इसका यूज़ क्या है। ये वही है जो को ड्राइवर साइड मैंने आपको कैमरा दिखाया, ब्लाइंड स्पॉट देखने के लिए ये प्रेस करना होगा आपको। भाई अब आ चुका हूँ मैं Honda Elevate ZX CVT के अंदर इंटीरियर में आ चुके हैं हम। गाड़ी का इंटीरियर देख लो, लेदर रैप स्टीयरिंग दिया हुआ है, फ्लैट बॉटम वगैरह तो नहीं है, 3 स्पोक में दिया हुआ है स्टीयरिंग। स्टीयरिंग एडजस्टमेंट यहाँ मिल जाती है आपको। स्टीयरिंग टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों ऑप्शंस दिए हुए हैं बेस वेरिएंट से। जैसे वी की वीडियो देखी होगी आपने, तो नहीं देखी तो देख सकते हैं जाके, उसमें भी हमें टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक स्टीयरिंग मिल जाता है। तो इसको स्टीयरिंग को कर देते हैं वापस से लॉक, और बाकी इंटीरियर आप देख सकते हो। तो भाई ये तो होगा स्टीयरिंग एडजस्टमेंट। आप स्टीयरिंग देख लो, लेदर रैप है, अच्छी ग्रिप वगैरह दी हुई है। यहाँ पे आपका होंडा का लोगो, टोटल 6 एयरबैग्स मिल जाते हैं इसमें हमें। सेफ्टी फीचर्स की बात करूँ तो यहाँ पे आपका म्यूजिक सिस्टम के कंट्रोल्स दिए हुए हैं इस जगह पे, और ये फोन उठाने काटने के लिए, वॉइस कमांड के लिए। यहाँ क्रूज कंट्रोल यूनिट दी हुई है, ये लेन डिपार्चर, लेन असिस्ट वगैरह के कंट्रोल्स यहाँ पे सारे दिए हुए हैं। यहाँ पे पैडल शिफ्टर्स मिल जाते हैं CVT variant के अंदर। ऑटो हेडलैम्प कंट्रोल्स इस जगह पे दिए हुए हैं। इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन भी देख सकते हो आप, ब्लिंक कर रही है लाइट जिसके अंदर। यहाँ पे आपका वाइपर कंट्रोल्स है मैनुअल। ये आपका जो मीटर है उसके कंट्रोल्स हैं, ब्राइटनेस कम ज्यादा करने के लिए, रोशनी बढ़ाने घटाने के लिए दिए हुए हैं। मीटर कुछ इस तरह का दिया हुआ है, इसमें आप एनालॉग अभी तो सुई देख पा रहे होगे किस चीज के। बाकी मैं एक बार ऑन कर लेता हूँ इसे, तो यहाँ से हम इसका बटन प्रेस कर देते हैं एक बार, फोकस हट गया फिर से। तो ये जैसे ही हम फोकस करेंगे, ये देखिए ऑन करेंगे, यहाँ Honda Elevate बनी आएगी इसके अंदर। ये बड़ी स्क्रीन मिल जाती है तकरीबन 10.25 इंच की। इस तरह से म्यूजिक सिस्टम ऑन होगा, elevate लिखा हुआ है यहाँ पे। फिर से मेरे को शायद ये ऑन करना होगा, तो कुछ इस तरह से आपका मीटर इसका ऑन हो जाएगा। फैन ऑन हो गया। तो यहाँ जो RPM है ये डिजिटल एनालॉग दिए हुए हैं। स्पीड मीटर आपको एनालॉग के अंदर ही दिया हुआ है, बट वो दिख नहीं रहा। कुछ इस तरह से मीटर इन्होंने बनाया हुआ है। बीच में MID है ये पूरी, जिसमें आपका इंजन स्टार्ट स्टॉप वगैरह के लिए नोटिफिकेशन आ रहा। नीचे फ्यूल गेज देख पा रहे होगे आप, जहाँ P लिखा हुआ है उसके नीचे फ्यूल गेज है। और ये मैं दिखा देता हूँ, जो यहाँ बटन था ये वाला, इसे हम प्रेस करेंगे तो इस तरह से आप इसके अंदर जो ब्लाइंड स्पॉट है ये देख सकते हैं आप। यहाँ पीछे मैडम बैठी हुई है होंडा, ये देख रहे होगे आप। तो ये आपका सारा इसके अंदर कवर हो जाएगा इस तरीके से। जो इस ORVM के अंदर आपको कैमरा मिल जाता है वो आप यहाँ से बटन प्रेस करके ब्लाइंड स्पॉट देख सकते हैं। तो ये आपका लाइट्स ऑन का यहाँ पे आ रहा है कि ऑटो पे आपका, मैं ऑफ कर देता हूँ इसे एक बार, तो यहाँ लाइट्स वगैरह ऑन हो जाएंगी। तो कुछ इंस्ट्रूमेंट कंसोल आप देख सकते हैं किस तरह का हमें मिल जाता पूरा मीटर इसका। और ब्राइटनेस भाई यहाँ से आप इसकी ब्राइटनेस कम ज़्यादा कर सकते हैं इस वाले बटन से। कुछ इस तरह से डैशबोर्ड व्यू है। बोनट व्यू मेरे को नहीं लगता मिड साइज SUV segment में अभी तक किसी गाड़ी में ऐसा इतना अच्छा मिलता होगा। यहाँ पॉपअप डिस्प्ले दी हुई है तकरीबन 10.25 इंच की। एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले इसके अंदर वायरलेस मिल जाता है, 6 स्पीकर्स के साथ। नीचे फिजिकल बटन्स दिए हुए हैं सारे। यहाँ आपका हज़ार लाइट का बटन, 2 AC vents, ये ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल यूनिट दी हुई है। यहाँ सिल्वर ट्रीटमेंट मिलेगा। और ये देखो वुडन ट्रीटमेंट दिया हुआ है, काफी लग्जरी फील है इस जगह पे वुडन ट्रीटमेंट की। और ये सॉफ्ट टच में मिलेगा, जो फैब्रिक ट्रीटमेंट देख रहे हो आप सारा।
नीचे 12 वोल्ट का आउटपुट है, USB charging point है, ये वायरलेस चार्जर हो गया इस जगह पे, अपर वेरिएंट्स में यही मिलता है। 2 कप होल्डर्स, CVT में कुछ इस तरह का गियर लीवर मिलेगा आपको, मैनुअल हैंड ब्रेक्स हैं, आर्मरेस्ट मिल जाएगा विद स्टोरेज, स्लाइडेबल नहीं है। ग्लोव बॉक्स कुछ इस तरह का मिलेगा हमें। ऑटो डिमिंग IRVMs दिए हुए हैं, यहाँ वाइट रीडिंग लाइट्स दी हुई हैं इस जगह पे। ये सनरूफ खोलने के लिए कंट्रोल इस जगह पे दिया हुआ है। ये आपका सनवाइजर में वेंटी मिरर मिल जाएगा विद लाइट, और इस साइड भी आपको वेंटी मिरर मिल जाता है, बट लाइट नहीं है इसके अंदर, ठीक है। तो ये तो हो चुका पूरा फ्रंट। अब एसेसरीज इसका कर देते हैं मोड ऑफ और आ जाते हैं एक बार बाहर इंजन कैबिनेट की तरफ बाद में चलेंगे, पहले आ जाते हैं हम इस साइड। तो यहाँ जैसे हम पैसेंजर डोर ओपन करेंगे, इसका ब्लैक और ब्राउन के साथ पूरा इंटीरियर बेस मिलेगा इसका आपको। ये डोर ओपनर, ये ग्लास अप डाउन करने के लिए पैसेंजर ट्री मामला सॉफ्ट टच में मिल रहा है, नीचे स्पीकर्स दिया हुआ है इसमें। यहाँ पे AC vents मिल जाएंगे, नीचे चार्जिंग पॉइंट दिया हुआ है इस जगह पे। 60-40 का कॉम्बिनेशन है, लेदरेट सीट्स है, एडजस्टेबल हेडरेस्ट दिए हुए हैं। और अगर आप नी रूम और वो देखोगे 5'10 मेरी हाइट है, कितना प्यारा। और मैंने ये सीट पूरी पीछे की हुई है, ये भी मेरे अकॉर्डिंग एडजस्ट नहीं है। अगर मैं ऐसे अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेता हूँ तो कितना स्पेस इसके अंदर हमें मिल रहा है, ये देख लीजिए आप। पॉकेट्स हैं, नी रूम वगैरह, लेग रूम वगैरह देख सकते हो, वेंट्स मिल रहे हैं, ग्रैब हैंडल है, लाइट मिल रही है, या आर्मरेस्ट मिल रहा है आपको विद 2 कप होल्डर। बाकी ड्राइवर फ्रंट आप देख सकते हो। भाई सीट्स अगर मैं अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट करूं तो बहुत ही लेग रूम निकल के आएगा, बहुत अच्छे वाला। यहाँ इलेक्ट्रिक बटन है बूट गेट खोलने के लिए इस जगह पे, और सेंसर भी पॉइंट किया हुआ है यहाँ से लॉक अनलॉक करने के लिए भी इस जगह पे। 400 समथिंग लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है, जो भी होगा एक्यूरेट मैं डिस्प्ले पे मेंशन कर दूंगा। लाइट्स मिल जाती है बूट में। यहाँ आपका स्पेयर व्हील होगा विद टूल्स, पार्सल ट्रे है। जैसे इसका बोनट ओपन करेंगे इंसुलेशन पैडिंग मिल जाती है ऊपर। इसमें हमें 1.5 लीटर का iVTEC with VTC petrol engine मिल जाता है, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 119 bhp का, टॉर्क जनरेट करता है 145 न्यूटन मीटर का। 16.92 किलोमीटर पर लीटर की ARI के अकॉर्डिंग माइलेज क्लेम कर रही है कंपनी। 677 फुल टैंक पर 677 आपकी गाड़ी चल सकती है। Front wheel drive, automatic CVT gear, paddle shift sports mode के साथ। और इसमें कैपेसिटी बता दूँ, फ्यूल टैंक मिल जाता है 40 लीटर का और बूट स्पेस 458 लीटर का। तो भाई ये था Honda Elevate ZX CVT top of the line का इंटीरियर, एक्सटीरियर और इंजन स्पेसिफिकेशंस। गाड़ी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताना, गाड़ी के बारे में आपका क्या ओपिनियन है वो भी कमेंट बॉक्स में बताना। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक टाटा बाय बाय, भारत माता की जय।